हेलो फ्रेंड, मैं दीपक उपाध्याय स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है टेक्निकल एनालिसिस ऑफ स्टॉक्स। तो फ्रेंड आज हम यहां पे डिस्कस कर रहे हैं steel authority of India limited SAIL share का टेक्निकल एनालिसिस। तो अपने यहाँ पे हम देख सकते हैं स्टॉक जो है बहुत स्लो मूविंग होते हुए चल रहा है। यहाँ पर वीकली चार्ट पे आप देख सकते हैं स्टॉक जो है हंड्रेड रुपए के ऊपर बहुत लंबे टाइम से नहीं गया है। यहाँ पर अभी हम देख रहे हैं स्टॉक का प्राइस चल रहा है एट्टी नाइन रुपए ट्वेंटी पैसे, लगभग लगभग नब्बे रुपए के आसपास। तो आगे स्टॉक में क्या टारगेट हमें दिखाई दे सकते हैं, कहां पर बाइंग करना चाहिए, क्या टारगेट क्या स्टॉप लॉस यहां से हम एज्यूम कर सकते हैं, इस पर हम करने वाले हैं चर्चा। तो फ्रेंड यहाँ पर आप देखिएगा आपके सामने यहाँ पर जो चार्ट प्रेजेंट किया गया है यह है वीकली कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक वीक को रिप्रेजेंट करते हुए आपको दिखा रही है। स्टॉक में एक बड़ी गिरावट दिखाई देती है, एक सौ तीस एक सौ चालीस के आसपास से स्टॉक गिर करके नीचे की तरफ हमें आता हुआ दिखाई देता है। और अब आप देखेंगे यहाँ से स्टॉक नीचे आया और एक रेंज बनती हुई आपको दिखाई दे रही है जो कि अप ट्रेंड को दिखाई दे रही है। देखिए स्टॉक नीचे गिरता है, नीचे की ब्लू लाइन तक स्टॉक आने के बाद फिर से स्टॉक में आपको तेजी दिखाई देती है, फिर स्टॉक में यहाँ पर आपको गिरावट देखने को मिली, फिर से स्टॉक आपको ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दिया। यहाँ से स्टॉक फिर से नीचे आता है, नीचे की ब्लू लाइन को टच करने के बाद स्टॉक में आपको फिर से तेजी दिखाई देती है और फिर से ऊपर की तरफ रजिस्टेंस लाइन को टच करके स्टॉक नीचे की तरफ आपको गिरता हुआ दिखाई देता है। यहाँ पर हम देखते हैं स्टॉक कंसोलिडेट करता हुआ हमें दिखाई दिया। ये देखिए स्लो मूव करते हुए स्टॉक यहाँ पर एक रेंज बनाता हुआ दिखाई देता है और फाइनली फिर से एक बड़ा मूव आता है। स्टॉक फिर से लगभग 95 के आसपास जाने के बाद गिरावट हमें यहाँ पर दिखा देता है। अभी हम यहाँ पर ध्यान से देखें तो जो रेड लाइन है यह है 200 दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लाइन, इसके ऊपर अभी स्टॉक यहाँ पर चलता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ से स्टॉक में अच्छी तेजी आई थी, सौ रुपए के ऊपर स्टॉक गया था लगभग एक सौ पाँच एक सौ छह रुपए तक, फिर से स्टॉक में यहाँ पर गिरावट दिखाई दी और अब जो सपोर्ट जनरेट हुआ है वो कहाँ पर हुआ है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो रेड लाइन आपको दिखाई दे रही है दो सौ दिनों के exponential moving average line, weekly chart पर आप देखिएगा तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा यहाँ सपोर्ट लेकर के स्टॉक आपको ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। ये देखिएगा फिर से स्टॉक अपनी पुरानी रेंज में लौटता हुआ दिखाई दे रहा है। यदि स्टॉक नब्बे रुपए के ऊपर जाएगा तो अगला टारगेट यहाँ पर आपको एक सौ दस रुपए के आसपास का डेफिनेटली देखने को मिल सकता है। तो अपन एक सौ दस रुपए के टारगेट के लिए आप यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं। नीचे की तरफ जो स्टॉप लॉस है वो आपको पचासी रुपए का यहाँ पर रखना होगा। लगभग लगभग बीस इक्कीस पॉइंट के टारगेट के लिए नीचे की तरफ चार पॉइंट के रिस्क लेकर के यदि आप एंट्री कर सकते हैं तो डेफिनेटली आप यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर रिस्क जो है वो चार पॉइंट के आपको मद्देनजर रखते हुए ही एंट्री करना होगी। तो फिर ये था हमारा technical view steel authority of India limited share को लेकर के। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। Thank you so much for watching this video.